दोस्तों DSSSB से विज्ञापन नंबर आठ बटे दो हज़ार बाईस जारी हो चुका है और इसके लिए जो ऑनलाइन आवेदन है आप लोग 19 अक्टूबर से कर सकते हैं। 18 नवंबर इसमें आवेदन करने की लास्ट डेट रहेगी, ठीक है। और इस विज्ञापन में जो वैकेंसी आई है वो है लाइब्रेरियन की, असिस्टेंट टीचर नर्सरी की, यानी यानी Nursery Teacher की, साथ में TGT टीचर की भर्तियाँ हैं और इसके अलावा यहाँ पर साइंस टीचर की भर्तियाँ हैं, इसके अलावा फिजिकल एजुकेशन टीचर की भी भर्तियाँ हैं। तो यहाँ पर आप लोग ये विज्ञापन देख सकते हैं, इसमें सारे पदों का वर्णन है। तो यहाँ पर जो आपकी Nursery Teacher की जॉब है बयालीस सौ ग्रेड पे की होगी, बाकी सभी जॉब जो हैं वो छियालीस सौ ग्रेड पे की हैं। लाइब्रेरियन के सौ पद हैं, Nursery Teacher के लिए चार पद हैं, TGT के लिए एक सौ छः पद हैं, डोमेस्टिक साइंस टीचर के लिए दो सौ एक पद हैं और फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए दो सौ इक्कीस पद हैं। तो इन पदों पर भर्तियां आई हुई हैं। कैटेगरी वाइज पदों की संख्या आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो के माध्यम से आपको सारी डिटेल्स देने वाले हैं कि कैसे आपको यहाँ पर आवेदन करना है, क्या शैक्षिक अर्हता रहेगी और Exam Pattern वगैरह क्या रहेगा, ठीक है। चलिए हम लोग बढ़ते हैं आगे। जैसा कि मैंने बताया था कि इसके लिए ऑनलाइन आवेदन आप लोग उन्नीस अक्टूबर से कर सकते हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं कि करके हम लोग क्वालिफिकेशन को लेकर के, तो सबसे पहली वैकेंसी यहाँ पर लाइब्रेरियन की, पोस्ट कोड इसका सैंतीस बटे बाईस और यहाँ पर जो ये भर्ती हो रही है डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से भर्ती हो रही है। इसके लिए कोई एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है वो इस तरीके से है कि आपने डिग्री कंप्लीट किया हो किसी भी यूनिवर्सिटी से, साथ में जो आपकी बैचलर की डिग्री होनी चाहिए वो लाइब्रेरी साइंस से आपकी होनी चाहिए, ठीक है। लाइब्रेरी साइंस से अगर आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है तो आप इसमें एलिजिबल हैं। या और नंबर तीन ये भी बोला गया है कि लाइब्रेरी में कम से कम दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, चाहे तो आपका सिंपल लाइब्रेरी में हो या कंप्यूटराइजेशन वाली लाइब्रेरी में हो, तो दो साल का एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन नहीं तो यहाँ पर बोला गया है one year certificate in computer application from recognise institute और इक्विवेलेंट, ये आपके पास होगा तब भी आपका चल जाएगा। यानी तीसरे ऑप्शन में यहाँ पर जो है चॉइस आपको दी गई है। और यहाँ पर जैसे कि मैंने बताया था कि आपको यहाँ पर जो वेतन मिलेगा वो ग्रेड पे छियालीस सौ के अकॉर्डिंग मिलेगा, ठीक है। ग्रुप बी की नॉन मिनिस्ट्रियल पोस्ट ही आपकी रहेगी। एज इसके लिए जो अधिकतम तीस वर्ष यहाँ पर एज रखी गई, बाकी जो रिजर्व कैटेगरी के छात्र हैं उनको यहाँ पर रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। बात कर लेते हैं हम दूसरी अपडेट के बारे में, दूसरी पोस्ट के बारे में। तो ये पोस्ट है आपकी असिस्टेंट टीचर नर्सरी की, Nursery Teacher की वैकेंसी है। टोटल चार वैकेंसी है इसमें, ओबीसी और अनरिजर्व्ड और एससी एसटी का एक एक पद है हर कैटेगरी से। यहाँ पर बोला गया कि अपना सीनियर सेकेंडरी क्वालिफाई किया हुआ है, साथ में यहाँ पर जो है अपने कोई डिप्लोमा या सर्टिफिकेट किया हो Nursery Teacher एजुकेशन का, ठीक है, तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। लेकिन यहाँ पर बोला गया है कि दो साल से कम आपका Nursery Teacher वाला कोर्स नहीं होना चाहिए, यानी दो साल या उससे ज़्यादा ही होना चाहिए, इससे कम नहीं होना चाहिए। अगर आपने एक साल का बीएड नर्सरी किया हुआ है तो वो आपका मान्य नहीं होगा। सॉरी, अगर एक साल का किया है बीएड नर्सरी किया है तो आप इसके लिए हालांकि फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन ये बोला गया है कि अगर कोई Nursery Teacher एजुकेशन प्रोग्राम किया हुआ है तो वो कम से कम दो साल का होना चाहिए। एक बात यहाँ पर मैं क्लियर कर दूँ, जो नॉर्मल बीएड वाले छात्र वो इसमें आवेदन नहीं कर पाएंगे। बीएड नर्सरी कोर्स होता है वो अभ्यर्थी यहाँ पर एलिजिबल होंगे। इसमें जो एज है वो आपकी जो मांगी गई वो भी तीस वर्ष मैक्सिमम मांगी गई है। ग्रेड पे ये बयालीस सौ की आपकी जॉब होगी और ग्रुप बी के अंतर्गत ये भी यहाँ पर आएगी, नॉन गजटेड में, नॉन मिनिस्ट्रियल में। अब बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पर अगली वैकेंसी के बारे में, जो कि है TGT यानी ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर के बारे में, और ये भर्ती है कंप्यूटर साइंस सब्जेक्ट को लेकर के। इसमें टोटल वैकेंसी एक सौ छः है और बाकी यहाँ पर देखिए पोस्ट कोड उनतालीस बटे बाईस है। क्वालिफिकेशन देखते हैं तो बैचलर डिग्री और अगर आपने कंप्यूटर साइंस से किया यानी बीसीए किया तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, या बीसीए नहीं किया और ग्रेजुएशन किया हुआ है वो भी कंप्यूटर साइंस में तो भी आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। या फिर आपने बीए, बी, बी ई या बी टेक किया हुआ है कंप्यूटर साइंस से या IT से तो भी आप एलिजिबल होंगे। और अगर आपने इनमें से कुछ भी नहीं किया तो सिंपल सा अगर आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है और ए लेवल का आपका कोई डोएक का कोर्स है तब भी आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। इसमें एक्सपीरियंस कुछ भी नहीं मांगा गया है और यहाँ पर भी जो जॉब होगी छियालीस सौ ग्रेड पे की आपकी जॉब होगी ग्रुप बी में, मैक्सिमम एज इसमें भी तीस वर्ष है। अगली वैकेंसी है डोमेस्टिक साइंस टीचर की। इसमें यहाँ पर देखिए बोला गया है कि टोटल दो सौ एक, एक वैकेंसी है और यहाँ पर बोला गया है कि bachelor's degree in domestic science या होम साइंस, यानी जो होम साइंस से बैचलर डिग्री जिन्होंने जिसने किया है या डोमेस्टिक साइंस से किया है तो वो लोग इसके लिए एलिजिबल है। या फिर आपने bachelors in education with domestic science या होम साइंस किया हुआ है एज ए टीचिंग सब्जेक्ट में, तब भी आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। ये जो वैकेंसी है ये भी ग्रेड पे छियालीस सौ की आपकी वैकेंसी है, इसमें भी तीस वर्ष मैक्सिमम एज है। अगली वैकेंसी है फिजिकल एजुकेशन टीचर की, इसमें दो सौ इक्कीस वैकेंसी है और यहाँ पर जो भी बीपीएड वाले छात्र हैं वो सभी इसमें आवेदन कर सकते हैं, कोई भी बीएड वगैरह की रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी। और यहाँ पर मैक्सिमम एज जो है वो भी तीस वर्ष है। ग्रेड पे इसका भी छियालीस सौ रहेगा, उसी के अनुसार यहाँ पर आपको वेतनमान दिया जाएगा।
ठीक है, अब यहाँ पर सभी राज्यों के अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं, ऐसी कोई बाउंडेशन नहीं कि किसी भी राज्य के अभ्यर्थी ना आवेदन कर पाएँ, सब अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। उन्नीस अक्टूबर से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो रही है। बात कर लेते हैं फीस के बारे में, तो यहाँ पर देखिए बोला गया application fees and mode of payment. सौ रुपये फीस यहाँ पर लगेगी। बाकी जो भी वुमेन कैंडिडेट्स हैं, चाहे वो एस सी के हों, एस टी के हों या पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हों या एक्स सर्विस मैन हों, उन, उनको जो है वो फीस जो है नहीं लगेगी। अब यहाँ पर एग्जामिनेशन के बारे में बताया गया कि सिलेक्शन वगैरह कैसे होगा। तो यहाँ पर देखिए one T one tier teaching post के बारे में बताया गया है, रो वन। यहाँ पर पहले बताया गया पोस्ट कोड सैंतीस अड़तीस उनतालीस, ठीक है। इनके लिए जो आपका एग्ज़ाम होगा दो घंटे का होगा, दो सौ क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, और दो सौ नंबर का पेपर भी होगा, कोई भी डिस्क्रिप्टिव पेपर नहीं होगा। और यहाँ पर सेक्शन ए और सेक्शन बी दोनों दो आपके एक तरीके सेक्शन होंगे। पहला सेक्शन होगा आपका यहाँ पर सौ नंबर का और दूसरा सेक्शन होगा आपका पाँच नंबर का। पहले सेक्शन में जो अलग-अलग टॉपिक डिसाइड किए गए हैं वो ये बताया गया कि जनरल अवेयरनेस बीस प्रश्न होंगे, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग इसके भी बीस प्रश्न होंगे, अर्थमेटिकल एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी बीस प्रश्न होंगे, टेस्ट ऑफ हिंदी लैंग्वेज इसके भी बीस प्रश्न होंगे और test of English language comprehension इसके भी बीस क्वेश्चन होंगे। सौ नंबर का सेक्शन ए, सौ नंबर का सेक्शन बी। अब जो पोस्ट कोड आपका है चालीस और इकतालीस, अभी पोस्ट कोड मैंने शुरुआत में आपको बताया था, आप पीछे रिवाइंड करके वीडियो को देख सकते हैं। अभी दो घंटे का होगा, दो सौ क्वेश्चन इसमें भी आएंगे, तो कोई भी डिस्क्रिप्टिव पेपर नहीं होगा। और यहाँ पर देखिए क्या कहेगा, इसमें भी दो सेक्शन आपके, सेक्शन ए और सेक्शन बी। तो यहाँ पर देखिए जो आपका सेक्शन बी है, ठीक है, इसमें क्या है, सेक्शन ए पहले समझ लीजिए। तो सेक्शन ए है जो है एम सी क्यूज आपके इसमें आएंगे, general knowledge, general awareness, general intelligence, arithmetical and numerical ability, test of Hindi language and comprehension, test of English and comprehension, ये भी सौ नंबर का आएगा। और सेक्शन बी एम सी क्यूज इसमें भी आएंगे, एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा, सब्जेक्ट से रिलेटेड आपका ये होगा सेक्शन बी, ठीक है। और यहाँ पर देखिए जो सेक्शन ए होगा, सेक्शन बी होगा, जो ऊपर पोस्ट कोड मैंने बताया था, ये आपका कंसर्न पोस्ट से संबंधित होगा। जैसे सपोज करो लाइब्रेरियन के लिए आप भर रहे हो तो लाइब्रेरियन से संबंधित होगा, या Nursery Teacher के लिए भर रहे हो तो Nursery Teacher संबंधित होगा। यानी इसमें जो क्वेश्चन होंगे सेक्शन बी वाले वो स्पेसिफिक आपके सब्जेक्ट से या कहें कि जिस पद के लिए आप आवेदन कर रहे हैं उससे संबंधित होगा। और जो यहाँ पर ये फिजिकल एजुकेशन टीचर का है और ये जो है एक पोस्ट कोड चालीस है, I think science teacher की है, तो इसमें सब्जेक्ट रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। यहाँ पर नीचे एक बात ये बताई गई है।
कि नेगेटिव मार्किंग इसमें रहेगी एक बटे चार की, यानी zero point two five marks आपके कट जाएंगे नेगेटिव मार्किंग के रूप में, ठीक है। और यहाँ पर बोला गया है कि आपको सेक्शन ए और सेक्शन बी दोनों में अलग-अलग पास होने की ज़रूरत नहीं है, कंबाइंड एग्रीगेट मार्क्स आपको दोनों सेक्शन में लेकर के आने हैं और इसी के हिसाब से फाइनल मेरिट जो है बनाई जाएगी, ठीक है। तो इसमें सारी चीज़ें बताई गई हैं, फिर भी कम से कम आपको चालीस परसेंट नंबर ज़रूर लाना है। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आपका चालीस परसेंट रहेगा जनरल ई डब्ल्यू एस के लिए, ओ बी सी दिल्ली के लिए पैंतीस percent, S C S T P H के लिए तीस परसेंट, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पर रहेंगी। तो आशा करता हूँ इस वीडियो में सारी जानकारी आपको समझ में आई होगी। उन, उन्नीस अक्टूबर से आप लोग इसमें जो है आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए हमारी website government job centre dot com visit कर सकते हैं। और इसकी तैयारी करने के लिए आपको अगर प्रीवियस ईयर पेपर या ऑनलाइन मॉक टेस्ट वगैरह चाहिए, टेस्ट सीरीज चाहिए, तो हमारा एप्लीकेशन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, AB tech online test series. वहाँ पर DSSSB की बहुत सारे एग्जाम की टेस्ट सीरीज आप लोग प्राप्त कर सकते हैं, अच्छी तैयारी करके यहाँ पर जॉब पा सकते हैं।